प्रभु यीशु मसीह के नाम में आप सब लोगों को जय मसीह की। आज मैं आपसे बात करना चाहता हूं कि बहुत लोगों का यह सवाल है कि आखिर परमेश्वर कब हमारी प्रार्थनाओं का उत्तर देगा, आखिर कब तक हम प्रार्थना करें। और हो सकता है आज ये सवाल आपके मन में भी हो कि आखिर कब तक हम प्रार्थना करें, आखिर कब प्रभु हमारी प्रार्थनाओं का हमें उत्तर देगा, आखिर कब तक हम इंतजार करें। रोमियो 10:13 में इस प्रकार से लिखा है कि जो कोई उस पर विश्वास करता है वो कभी भी लज्जित नहीं होता है। दोस्तों, यदि आप प्रभु पर विश्वास कर रहे हैं कि प्रभु आपको प्रार्थनाओं का उत्तर देगा, तो वो आपको कभी भी लज्जित नहीं करेगा। वो अपने समय पर आपको उस प्रार्थना का उत्तर देगा। दोस्तों, यशायाह 49 और उसके 23 पद में, जो आशा रखकर मेरी बाट जोते हैं वे कभी भी लज्जित नहीं होते हैं। दोस्तों, जो भी परमेश्वर पर, प्रभु यीशु मसीह पर आशा रखता है और विश्वास करता है, उसे कभी भी परमेश्वर लज्जित नहीं होने देते हैं। वो उसकी आशा को पूरी करते हैं। हम नूह के जीवन से हम देख सकते हैं, नूह ने परमेश्वर पर विश्वास किया, उसकी प्रतिज्ञा पर विश्वास किया। लोगों ने नूह का मजाक बनाया, लेकिन उसने धीरज नहीं छोड़ा। वो धीरज से परमेश्वर की बाट को जोता रहा, उसके समय का वो इंतजार करता रहा और सही समय पर परमेश्वर ने अपनी प्रतिज्ञा को पूरा किया और नूह को लज्जित नहीं होने दिया। सारा और अब्राहम के जीवन से भी हम देखते हैं, परमेश्वर ने उन्हें प्रतिज्ञा दी और उन्होंने उस पर विश्वास किया और सही समय तक उन्होंने परमेश्वर के समय का इंतजार किया। और जब परमेश्वर का समय पूरा हुआ तो परमेश्वर ने उनके जीवन में एक सुंदर बेटा दिया। दोस्तों, इसी प्रकार से आप भी परमेश्वर के समय का इंतजार करें, वो सही समय पर आपकी प्रार्थना का उत्तर आपको देंगे। तो भजन संहिता 13 में इस प्रकार से लिखा हुआ है कि आखिर कब तक प्रभु, आखिर कब तक तू अपना मुख मुझसे फेरे रहेगा। दोस्तों, दाऊद भी इस बात को कहता है, आखिर कब तक प्रभु। लेकिन वो बाद में एक वचन कहता है और वो कहता है अपने विश्वास के बारे में, वो कहता है कि परंतु मैंने तेरी करुणा पर भरोसा रखा है, चाहे कितनी भी लेट हो जाए, चाहे कितना भी देर हो जाए, चाहे मुझे कितना भी इंतजार करना पड़े, फिर भी मैं तेरी करुणा पर भरोसा रखूंगा। तो सो दोस्तों, आप जो भी हैं, आप जिस भी बात के लिए विश्वास कर रहे हैं, प्रभु पर विश्वास रखें, उसके, उस पर आशा लगाए रखें, प्रभु पर आशा लगाए रखें, उसके समय का इंतजार करें, धीरज धरे रहें। वो आपको लज्जित नहीं होने देंगे, वो आपकी प्रार्थनाओं का आपको उत्तर देंगे। प्रभु यीशु के नाम में आमीन।